नमस्कार विद्धार दिमित्रान नो I hope you are doing well ठीक है एक्जाम जबड येता है आणि त्याच विशुवानी आपन फटाफट हे लेक्चर्स इथे डिलेवर करता हूँ ठीक है तर नेक्स्ट चैप्टर काया है आचा अपला तो आए एसी सर्किट्स है ना आता आपन यह अचा करेंट इंडियूस होते है सगड़ा आपन तया चैप्टर मदे भगितले आता एसी सर्किट्स मदे काया भगना रहता आपन बगा एसी सर्किट्स मदे असल अक्षाद घ्या कि अपने एक अल्टरनेटिंग सोर्स ला होते है दरसे EMF हैना बगा डाइरेक्ट करेंट आणि अ अल्टरनेटिंग करेंट सेट आपने सेतव करना सब्कार्णा बगाने associates मंने चलिके करेंट करेंट रह Greenview है लाक्षा दशापन बगेतले मते से समजनेंवहिते कि समझा मझे त़ी आपने लाचाम मेड़े एक alternating source मिड़ता है इन्य थे जर आपने एक circuit मझे लाओ लए लई आंज कैसी circuit मेड़ एक ऐुपने चरस चल्कारीटा कि दर्खवला है से अल्टररर्णेटक्शे करarch נ आपने बगणा रहा हुँ दो है जानार आणि अससुद्धा जानार बरुबरा है यह जा है है तुमसा अल्टरनेटिंग सोर्स ओफ एमफ आए आणि है यह दिसा सिंबॉल आए ठीक है यह सलक्षा थेवायचा अट तयला आपन कसा दिनोट करतो ई e is equal to e0 sin omega t where e0 is the peak value sin omega t जा हिशो बाणी हाथ असा e0 मज़े e जया है हाँ change होत रहा तो e0 constant है sin omega t मज़े तस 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 time आपन सम्मोर जातो है तस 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 e तुम्हाला change होता है ना middle आद तुम्हाला महाईती है sin वा यह हां harmonic function है आपना oscillation मदे भाग इतला है बरबर है sin ची value 1 आणी minus 1 मदे vary होता है आणी मढ़ूनज e ची value e0 आणी minus e0 मदे vary होना रहा है ठीक है है जाला all about introduction मज़े एवड़ा समझों गहा तुम्ही कि direct dc source आणी ac source dc source direct current produce करतो in only one direction ac source both direction मदे रहाना रहा है आणी ac source अपनला कोन देना रहा है generator देना रहा है आणी dc source कोन देना रहा है अपनला battery देना रहा है ठीक है बढ़ा रहा है ठीक है बढ़ार नो चला next ac generator में तुम्हाला संगीत लोगते ac generator बदल तेका सक्किती emf कसे induced करता e is equals to e0 sin omega t e0 is the peak value बरबर आणी i0 बरबर का होना रहा i0 बरबर होनार i0 sin omega t plus alpha जर दोगा मदे कही phase difference असेल तर तेम जे आपन oscillation और superposition मदे बगेतला तस बरबर है मग जर अलफा 0 असेल तर i0 sin omega t होनार आणी दोगे ही दोगांसा ही phase का सराणा रहा है initial phase 0 मंजे 10 e vary होईल तस आए vary होईल है ना e vary होते तस आए सुद्धा vary होईल है तुम्हाला समोर जवापन resistive circuit बगऊना तेवा तुम्हाला कड़ना रहे ठीक है तो यहोड़ा दक्षत गया AC generator में दो EMF induced होते है तो यहाँ प्रकार सा होते है मंजे हाँ सुद्धा काय होते है बढ़ा नो cyclical होता है cyclical in the sense which can vary from minus e0 to plus e0 फाइन मैं accordingly ज़र EMF अस प्लस और माइनस होता सेल तुमसा तो मंग ताचा शी associated current सुद्धा प्लस और माइनस होड़ा रहे है नेक्स्ट average and RMS value बगा important concept आए average और RMS value आताची तुम्हाला मी संगितला कि generator EMF प्रोड्यूस करतो है कि वा इंड्यूस करतो है coil मद है आणि ताचा शी निगड़े तसलेला current सुद्धा दीते वहात आए मक्ति current कस असते के सारक असते के असा for example एक अपने axis काड़तो है ठीक है आणि suppose this is your time and suppose this is your current आए असा stable नहीं रहात तारक नहीं रहात मझे उटला ही वेड़े और एक चरंट ची वैल्यू नहीं रहात actually अच्छा मदे कसा होता है ते वैरी होतास था वैरी मंजे कसा होतास था ते असा होतास था track सम्ज़ा हां ही थे तुमसा ऑी नॉट है यहता है कि लिःते ही जे लाइन आओं ही इसलाए्पन रही तुला civilians मदे जाणा राहे ही ही जे लाइन थे माइनस मदे जाणा रहे घला रहे ही बढ़ी पॉजिटी वैल्यू त्या वड़ी स्नीगेटी वैल्यू मिढ़ना रहे मला वाग अगया अवरेज दर गेतला जीरो एना रहे ना बरोबर मधुन आपन अवरेज वैल्यू कधि फुल साइकल रहों केतना ये तरह हाफ साइकल रहे तो यह भगा यह दिला सेल मझे तुम्हाला जर पीक वैल्यू दिली असल ता तुम्ही सहजश्रित्या काई गाडू शेपता तुम्हे उरेज वैल्यू काडू शेपता बढ़ाननो वैन? तह मोर ह bus y 1 वैल्यू सब्सक्राइब सब्सक्राइब एक अशी वैल्यू गया चाहिए अपना इफेक्ट तर पाईजे ला पाईजे लाइट असल तो जड़ला पाईजे प्रेस असल तर गरम धली पाईजे हीटर असल तर हीट केला पाईजे बरोबराएब है अशी कुढा एक फिनॉमीना है जाला फरक पढ़त नहीं कि करेंट यạ दिशयलासो कि या दिशयलासो है ना मनजे तो स्क्वेर असल पाईजे़ καेंजे लाजिए करेंट यहाँ डियरेक्शन यहाँ डियू असल तर थियरेक्शन यहाँ डारेक्शन यहाँ असल ह defensive system Scripture नार वरबर मग अशिक उटली कॉंटीटी यह कि जला फरक नहीं पड़ करन प्लस असो कि वाँ माइनस असो तो यह सता हीट करन्ट हीट यह प्रपोशनल असता आई स्कुएर ला और ऐग्जांपल धिदे मी रेजिस्टर लाव ला और एक प्लस माइनस अत्म यह उसर्व करतो है मी हां current शुरु केरी हीट황 warmth है हाँرض हistäली मट मी इथे same heat produce करेल अंग यहवड़ा current पास करतो है घीके इथे जे हीट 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 इद प्रोड़u साली पाजय वा जै मां दोगा मदे current ही value ञेटमों ब्यगड़ी-vepex हाली कि operate means a só याचा I not बगणार I not मांझे काई? याचा पीक वेल्यू बखणार मग पीक वेल्यू ला यी तरी मी आरेंजमेंट करून अशी वेल्यू गेमिंदेदार कि याचा नी ही आणी ही वेल्यू समांतर असली पाज़े समान तरी इंद सेंस याचानी इते जे heat generate होता है ते उडिस heat याचा मधी याचानी generate थाली भाजे मंझे उठों तरी तुमसा आए मंझे तुमसा direct current ची value आणी I not तुमची alternating current ची value आए ते आपनाला joint कराई चाहे मंझे jointer का है तुमसा jointer है तुमसा root 2 मंझे IRMS मंझे का है I not by root 2 ERMS मंझे का है E not by root 2 यह वड़ा लक्षाद घ्याएचा कि I not by root 2 आणी I rms ही values याए ते तुमची same made ना रहे सेम में मीडना रहे मंझे in the sense का है कि हाँ दोन नहीं values same heat generate करना रहे एक आजा resistor मधून जे वहाँ आपन त्या particular resistor मधून पास करतेगा particular time साथी I hope this is clear so this is the jointer यह वड़ा लक्षाद घ्याएचा आणी हेजा डुम जेडों के आत नसल गेले ता सोडून डगाएचा काही problem नहीं है करन परीक्षा जवड़ा है ताजा मध एकदम किसकट काई लक्षा ठ्यों नका यह वड़ा लक्षा ठ्यवा फक्त कि IRMS बोर बोर काय होते है I0 by root 2 तासा average काय होते है 0.637 into E0 होते है तासा ERMS का होते है E0 upon root 2 कि वा 0.707 into E0 यह वड़ा लक्षा ठ्यवा है चाह और बोले लक कानिटी वर्ण साइनिस्वाडली with time is called a phasor एक रोटेटिंग वेक्टर गोल गोल फिर तो है ठीक है आणि तीक आह दाख होता है तुमसे एक कॉंटिटी दाख होता है वर्ण विद ताइम ते था साइनिस्वाडली असला पाई गान यह आपन फेजर बगाद याला मी गासा देनोड करूं शक्तो है, की तुमसे current आहे, ठीक है, this is your I0, this is your minus I0, बरोबर, इतुन current शुरूता है, 0 पास न मैकसीमा, मख 0, मख माइनस, मख 0, असा, आता बगा हाँ वेक्टर कासा फिर तो है, आद इस्ते तुम महला हाँ, फर्स्ट कौडरेन पकड़ा, ठीक है, हाँ फर्स साइन एनर, x-axis पर प्रोजेक्शन गेतला, तो कॉस्ट एनर योडस वरक, बाकि I0 आनि ओमेगा टी सार्क हाँ, मैं हाँ प्रिफर करतो है, कारण सम्मोर सुद्धा, तेसा एन, तेसी बन जाता, आप जाला, ठीक है, हाँ, आता इथे आ है, मझे जीरो है, मझे ही पोजीशन है, इत्वन, जवाँ आतं सम्मोर यहाँ बोजीशन वर जातो है, तापन यहाँ अब पोजीशन गूट है कि तो इथे, मझे जीरो एथे है, मझे हाँ, प्रोजेक्शन डाइन जाता है, कि यहाँ लेंद जाता है, एक पोइंट अफ टाइम वर काया हुई, हाँ जावाँ य मग YEAH प्रोजेक्शन मनज्य साद पॉइंन होगो पॉइंट हुणार चीकाहिस गृवाइनस दखतेते नहींु Esto जीरो वर जीरो पासुन वन वर बगा परद जीरो पासुन वन वर मख परद असर मझे साइन नू सब्ड़ली जे कौंटिटी वहरी होता है ना बढ़ानो जाला दाखोना साथी एक रोटेटिंग वेक्टर आपनगे तो त्याला महनो या फेजर यह एक्टर से प्रोजेक्शन जर्वाय एक्सिस वर असल तर साइन एनर एक्स एक्सिस वर असल तर कॉसे नर एवड़ा लक्षा थे वा है मी एकदम स्थूब सुन्दर प्रकार यह तर के लेला है तर्चा मोडे मी है इतन गाड़ूंगे तर बाड़ानों ठीक है जानना पाई जी असल तर स्क्रीन शॉट काड़ूंगे है इसा थे आई होब दिस इस क्लियर फाइन नेक्स्ट बग डिफ्रेंट थाइपस ओफ एसे सर्किट आता समझा अल्टरेटिंग करेंट ला तुम्ही रेजस्टन्स लावला रेजस्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट असा वेग वेगड़े ना हो है, that's it, बागी कहीं नहीं अच्छा मदेट, आता आपन काया करूँ, AC voltage कशला अपलाए किलाए, आपन रेजिस्टर अपलाए किलाए, ठीके, मग ते कासा कर रहा है सा बगा, E बरोबर E not sin omega t होते है, ohms law बरोबर मंज़ेगा E बरोबर IR, I बरोबर काया होणार E by R, ता I बरोबर काया होणार E, E मंज़ेगा E not sin omega t upon R, ठीके, मग E not upon R, बरोबर काया होणार तुमसा, I not, बरोबर, बरोबर का I not sin omega t, मंज़े, delay laser current, sorry, delay laser तुमसा, EMF, E is equals to E not sin omega t, असेल, तर तैचानी produce होणारा current, I बरोबर, I not sin omega t होणार, आणि I not बरोबर होते है, E not by R, ठीके, आता ही थे बगा, कुठे काई phase difference दिशता है का, मज़े इते omega t आहे थे, दोगान सा ही phase कसा है, same phase मी असा मनुशकतो, आता same phase ता आरता का है, current, same phase सा आरता हा होतो है, कि EMF जेवा maximum वर असल, current सुद्धा maximum वर रहील, EMF देवा 0 रहील, देवा current सुद्धा 0 रहील, तैचा मदे उटे ही lead कीवा lag राना रहील, ता बगा, इते दिला है का, नहीं दिला ह आता है, yes, इते दिला है बगा, EMF बगा, 0 रहील, पासल, maximum जाता है, current सुद्धा 0 रहील, तैचा मदे जेवा पासल, जाता है, इते साइकल जाता है, मनुद दोगा मदे उठला ही phase difference नहीं आए, इते लिला है बगा, E and I in resistive circuit are in phase, E and I, that's it, आद यसा फेजर डाइग्राम आख लेला है आपन, E असना रहे, E divided by R, मंजे तुम्हाला I मेंडना रहे, तर याचा हाँ वेक्टर गेतला है, याचा हाई वेक्टर गेतला है, याचा हाई तुमसे E not sin omega T, याचा हाई तुमसे I not sin omega T, दोगे ही एका स्लाइन वरा है, कारण दोगा मदे कुछला ही phase difference नहीं आपन असा प्रत्यकिशत नहीं होत, तो आपन नेक्स्ट बगना रहे का है, की AC voltage applied to an inductor, याचा हाई आपन याचा हाई काई गेतला होता, resistance, आता काई गेतला है, आपन ता चाहा मदे इंडक्टर गेतला है, मंग इंडक्टर गेतला है, आता आपन बग हुए, ज़र E हा सोर् आता है, ते बग हो यापन, बगा, E is equals to E naught sin omega t लावला है, मग असा के लिए आवर, तैचा मदे EMF induced, तो महला, you know, self induction मी शिको लेला है, कोठे EMA मदे, मग, काई होता है, तीछा तुन जर करंट जात असल, L मद तुन जर करंट जात असल, तैचा मदे EMF induced होना है, आण EMF असा induced होतो, कि जो त्याला produce करतो, त्याला स्तो अपोस करतो, पड़ मला जर एक करंट तीटे सेट कराता है, त्या सेटी महासा दी लेला EMF, आनि अपोस EMF के लेला, तो सार खासला पाईजे, मद उन बगा, E is equals to minus E dash लेला है, मग E बरोबर का है, हाँ minus, माइनस हाँ प्लस होतो है मज़े, E बरोबर L di by dt, तुम्हाला मिढता है, और di ची ही value मिढता है, आता di small value है, तुम्हाला integrate करा सा है, माला i परंता, ठीक है, मग di से integrate के लेला i परंता है, हे integration solve के ले, तुम्हाला i बरोबर मिढता है, i naught sin omega t minus pi by 2, मज़े i जहाँ है, lag करता है, कशा पा सुन, तुम्हा EMF पा, सुन्हें बगा, E बरोबर काया है, E naught sin omega t, I बरोबर काया है, I naught sin omega t minus pi by 2, मज़े, ऐचा मधे current काया होता है, lag, और EMF काया होता है, lead, हे lag आने lead गाये, तुम्हाला सा मोर सांगतो है, सद्ध्या लक्षाद गया, कि जवा मी, I naught sin omega t minus pi by 2 गेदो तुम्हाला i naught ची value, E naught upon omega l यहता है, हे लक्षाद ठेवाईचा है तुम्ही, आणि I बरोबर E upon R होता है, according to the Ohm's law, मज़े, R बरोबर ही थे काया होना है, तुम्हाला, मज़े जेही opposing factor है, ते फक्त L नस्त, ते काया है, ते अचा मधे omega l, आता omega l, omega मज़े काया होता है, 2 pi f, मज़े frequency, मज़े actually, जे opposition आए, इंडेक्टर चा, ते काशाओ, डिपेंड है, फ्रिक्वेंसी वर डिपेंड है, फ्रिक्वेंसी जीरो, ते अचा अपोजिशन सुद्धा जीरो, current lags behind EMF, कसा बगा, जे वहाँ EMF, उन्या पासुन 1 वर जाता है, ते वहाँ माइनस पासुन 0 वर एता है, मज़े मागे मागे यहता है न, बगा, यह 0 आए, मग, हाँ 0 पासुन जे वहाँ E0 होता है, ते वहाँ माइनस पासुन 0 होता है, मग, जे वहाँ 1 पासुन 0 होता है, वहाँ जीरो बासुन बन होता है मंजी याला है काया करता है कॉपी करता है ठीक है असा मनुशक्त हो कि वहाँ current lags behind what EMF यह आपन बग इतला XL है ना है I0 is equals to E0 upon R पन आर बरोबर omega L omega L मंजी 2 by FL है ना the opposing nature of inductor inductor आया ठीक है inductor to the flow of alternating current is called inductive reactants अला XL नी दिनोट करता gratitude vividton रान ठीक है यहां एथा यह on त हमितले मां इनला तोलट आद साह सुनित है छो आचछा थेद और हिग ओ आनitates ज्यावर एनला किब कétaisART नाइन्टमंट इन पाल्एट करता है जो दुऌ पनमेंग एक्वीशन यह नौट साइनोंगाट इनोट साइन ओमेगाट माइनस पाए बाए टू में डाला मझे जेवड़ा एनौट असल ना तरचा खाली माइनस निका आया ना रहा तुमसे आई आई नॉट ए नॉट आई नॉट मंजे मी इस अ इची घुस्ट गरतू एक्चुली इनॉट पीक वैल्यू आई नॉट पीक वैल्यू आई इजर असे तरह आये तुम्हाला असमेडनार मंजे इकड़े मेडनार हाई आई आए मंजे इचा मागे 90 ने काया है तुमसे आए next एक्सप्रेशन टाकले ईसे एक्सप्राशन टाकला आ्या से एक्सप्रेशन टाकले तुम्हाला आहाइन जी मनॉक्प और था गुक्रहक या सकते कुष्प यदृ और फार्म बगिए पर आई नोर्ट मैक्सिमं मिंफ़ते। e0 को एनट कि यह सबली और टो माइनस मोर जाता है माझे समोर कून जाता है तरुछा तरुछा मागे मागे काई यहता है यहता है वरुबर। मुहुत तेला मनुएं का है कि Current Leads EMF पेजर डाइग्राम बगा हाँ ए असनार इकड़े त्युम्सअ आए ए एकड़े होता Inductive Reacts असाथी आए यहाँ साइडला होता असा Current का है करता लैग आता हाँ लीड करता है कि तीने 90 ने दाहा समोरे नार, यहोड़ा सा है, बाखी काई नहीं अच्छा हमादे, ठीक है, यह थोड़ा सा लक्षा थेवाएच, यह क्लियर होन जाएल तुम्हाला, तेचा है, जे मागे आपन बगीतले, इंडक्तिव रियाक्टंस XL, कैपसिटिव XC, that's it, कैपसिटिव रियाक्टंस सा फॉर्मुला दिला है, दुगा मदे डिफरेंस दिलेला है, थोड़ा सा बात सुन गया, जे मी तुम्हाला, एक्स्प्लेन केला, तेस तीधे दिलेला है, next, आता काय करता है मी, तीगा नाही कंबाइन करता है, रेजिस्टंस, आणि कैपसिटर है, तीगा नाही मी काय करता है, कंबाइन करता है, एकत सर्कृट मदे लावता है, सर्कृट मदे लावले अवर तैचन अन्तर तैला एक सोर्स आफ अल्टर्नेटिंग EMF लावलेला है, और मला आता बगायसा है, कि E आणि आई महें काय रिलेशन है, मंझे आए लीड करता है लैक करता है यानि दैंसा फेजर डाइग्राम कसा बनता है यह माला कड़ाई से बगा मग कसा आता वोल्टेज ही जो है जो मझे वोल्टेज इंदा सेंस हाजो सोर्स आफ एमेफाय तो ती घान ना एकच दिलेला है क्यों तीन ही सीरीज मध्या है यहाचा एक आरचा एक्रोस ड्रॉप तुम्हाला तरमाहीते काह होना रहा आय आर मंग यहाचा एक्रोस ड्रॉप काह होना रहा आय इंटू एक्ससी आणि यहाचा एक्रोस काह होना रहा आय इंटू एक्ससी आणि यहाचा एक्रोस काह होना रहा आय इंटू एक्ससी आणि यहाचा एक् स्टेट्मेंट तुम्हाला कर लाख से आता यह अधार गूरुई धर तो यह आपन की ड्रॉप एक्रोस यह यह एननकी आपकरों यह यह ग्रेटर राइस कपेर तु ई मज़े आधी आपन हाँ पक्रोंगे हुआ इस एकड़ असेल ठीक है आणि हाजर कंपोनेंट ए आर असेल तो अब्यस्ली त्याला से लागून तुम्से काई एता है अच्छा मदे याइल जियासत गेतलल ईसी आपने आपन गेतलल कमि तो या दोगां चारी रिजल्टंट पर बगांशा यावड़ा पकड़लेंला है दोगांचा रिजल्टेंट, बरुबर, मन्जेच काए, यहां इकड़े E R, ठीक है, आणि यहां दोगांचा जो रिजल्टेंट आतो वर जानार, यहां दोगांचा ही रिजल्टेंट काई एनार, हाजर आपन असा गोल किले तर हाई एनार, अलका लक्षा ते उड़ा, I hope this is clear, बरुबर, परत एकता सांग तो बगा, हाँ आपन E घेतला है, तो आपन E, तो एकता लगांट, एकता दी शेला आपन यहां तो सॉल्ट करना है सा पर इतना गरतो है, बरुबर है, आता, हाँ तुमसा E L जाला, हाँ तुमसा E C जाला, आपन E L greater than E C के लिए, तो रिजल्टेंट यहां दोगांट सा वर यहां, हाँ इकड़ सा अल्रेड़ी आए, जो तुम्हाला, आरचा एक्रोच जो आपन गेतलेला, तो तुम्हाला त्यास एक्रोच काई मिड़ता है, आए मिड़ता है, मग यहां दोगांट सा रिजल्टेंट काल जो एक काम करता हूं, मिड़ता है आचा नहीं सांगता तुम्हाला, हे बगा, आर मदे काया होता है, जा दीशेला आए अस त्या दीशेला ए अस ते, मझे ते बगा, फेजर डाइगराम आपन बगितलो होता, जा चा मदे ए अस होता है, ता आए सुद्धा त्यास दालाए निला होता हूँगा, तुम्हाला एक दा बगुन गया, यह बगा, यह दिशता है, प्योरली रिजिस्ट्व सर्कीट, आए जा लाए निला है, त्यास लाए निला, आ यह बरुबर, आपन गे ला, इंडक्ट्टिव मदे काया होता है, जा याला याँए ता निल्चा खाली बगा कसा होता है को अ मी ही करता है अचाहे क्रोस आए आर चाहे क्रोस आए थेसल कि आए और ता थ्याइस दिशेवा का रहा ना रहा है तो उमसे आए अबढ़ा क्लियर राए आता एक या दिशे लानी कि या दिशे लाए तो दोगान सा रिजल्टेंट या दिशे लाए येता है मग हां काया E L ग्रेटर रहे अच्छा मदे आता का लक्षा मग ज़र आपन करेंट आए गेतो है आनि हाज रिजल्टेंट गेतो है याला खली असल ग्रेंट घुर्टेंट असलत याला लाग मंदे तुमसा आए मिढ ना रहें मंग हां रिजल्टेंट याला उड्स में अडियाई लाए दिसने तो एक लाए व्याट करतें ने याश्या आपकेट है का है E0 upon I0 under root of R square plus XL minus XC whole square आता E0 upon I0 मंज़े का हो तो resistance resistance मंज़े opposition तो यहां किस मज़े opposition तुम्हाला काई मिढता है बगा E0 upon I0 बरुबर का है Z, Z मंज़े इसका है तुमसे है समोर लिए उन दिल एका नहीं न मीध्य लिए होंगे तो बगा मंज़े Z बरुबर का है मिढता है यहाला impedance मनूँ यहां आपन अंडर root of R square plus XL minus XC whole square आता Z impedance मंज़े का है it is the opposition offered by LCR circuit to the current मंज़े है का होते बगा कि जस्ते ही circuit आया circuit मदे LCR आपन लाव लेला है आणि source of EMF लाव लाव तो obviously है का है ना का है आपोजिशन देतील कशला current ला मग तो opposition किती रहाना रहा है ताला मनूँ यहां impedance आणि जाथा formula किती रहाना रहा है बगा जाथा formula रहाना रहा है आपन बगीतल कि रेजेस्टिव सर्कीट मदे की तिया पोजिशन आहे आ रहा है मग इंडक्टिव मदे ओमेगा एला है कापसेटन्स मदे वन अपॉन ओमेगा सी आहे आणि याचा मदे काया है आर अंडर रूट आफ आर स्क्वेर प्लस एक्सल माइनस एक्सी होल स्क्वेर आथा इंपिड़ेंश ट्राइंगल मझे तो अपन बगितल है ना पिफिड़ेंस आर एक्सल एक्सल माइनस है याने हाँ ज जड़ेंश ट्राइंगल है प्लस फाइक्ट पावर वर उपर काओ द आपक्वेर अपोज़िट अपन अटजेसंट एक्सल-1 एक्सी अपन आर प् L. Inductor, C. Capacitor oscillations, कस है यह एक तर्किड केतली, तरचा मधे capacitor चार्ज के ला आणि लाओं दिला ध्या शीरीज मधे काहा लावला इंड़क्टर, विभीसली का है होणार capacitor discharge, capacitor discharge होता है तो इथुन करण्ट चेंज होता है वोटैनिया एक पॉइंट पूर्ण डिशचार्ज होई तेवाह ऐड आते शर्यचार्ज होईड मक्ली तो अट बूदो न shops दी वोटैन्म अर्टे उस्चार्ज घ सब्रोद्स सेयत त्दail मक्तर मैं खर्यस्चार्ज होई बिवन is allowed to discharge through a non-resistive inductor, electrical oscillation of constant amplitude and frequency are produced, these oscillations are called as LC oscillation, charge capacitor गहाई सा, inductor चा एक्रोस लावाई सा, capacitor discharge होई inductor, charge will charge in the sense जा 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 मैनने फिल्ड मदे एनर्जी स्टोर होई, जाधा formula आपन या चाद इस दिराइव के लिला होता, जाधा formula है, half Li0 square, I0 set होद परंद, अनि capacitor मदे किती एनर्जी स्टोर होनार है, half Q square upon C, बरोब रहे, तर याचा एनर्जी आचा मदे चानवर्ट होनार, अनि याची एनर्जी आचा मदे now what is electrical resonance, see you have the formula impedance, formula for impedance, Z is equals to under root of R square plus XL minus XC whole square, now somehow if you make XL is equals to XC, then this term will cancel out, now what left is, Z is equals to only R, so at a particular frequency, XL will be is equals to XC, okay, and at that time, the current flows to the circuit is maximum, because the only resistance offered by the LCR circuit is nothing but the R, it means there is no role played by the capacitor and the inductor in the opposition for the current, only the resistance will have the opposing factor, that is, you know, that is equal to Z, I hope this is clear, बरोबर है, मी काय मतला है चामदे, कि जर कसा ही करून मी XL बरोबर XC जर के लए, तर मस इतुन उडून जाते, मजे Z बरोबर काया राड़ा रहा है, R, मजे कमित कमिया पोजिशन होईल, अनी जासते, जासते, करेंट फ्लो होईल, टेच साहे तुमसे इलेक्ट्रीक रेजूनस, a circuit in which inductance, capacitance and resistance are connected in series and circuit admits maximum current, बरोबर है, corresponding to a given frequency of AC is called as a series resonance circuit, यहाँ frequency वर एक्सेल बरोबर XC करा, तर टूपा एफल बरोबर काया, वन अपॉण टूपा एफसी, यहाँ सॉल के लए तर एफ बरोबर, वन अपॉण टूपा अंडरो टेल सी तर यहाँ frequency वर एक्सेल बरोबर XC होता है, आणी सीरीज में होता है, रेजिस्टन्स एकदम कमी होते है, यह हम दे रेजिस्टन्स एकदम वारते है, ता करेंट एकदम कमी हो ना रहे, बगा, करेंट एकदम कमी चाहिए, फॉर्मुला सा सेम रहनार, डाइग्राम तुमसा ते रहनार, fine, next, आही घोस्टी, जा डेरिवेशन मदे नर्स आता, आप लला कामी रहनारा है, की रेजिस्ट्यू मदे एवरेज पावर कीते, रेजिस्ट्यू सर्कृत मदे एवरेज पावर कीते, ते ERMS इंटू IRMS, fine, एवरेज पावर असोसिएट विद इंडुक्तर अन कापसिटर ते जीरू रहनारा है लक्षाद ग्याय सा, आही एवरेज पावर असोसिएट विद LCR सर्कृत रहनारा है, ERMS, IRMS, कॉस्फाई, विर कॉस्फाई इस पावर फैक्टर, fine, एवडा गोस्टी जाही तुम्ही लक् पिक्स मी गेत आहे, वेवस्तित करा, वारमवार करा, अज्जु नहीं वेड आहे, काई गेलेली नाहीं आहे, ठीक है, पुटलाही कारनास्तों लेक्चर जरी लेट जलेसल बाडान्नों, तरी सुद्धा करनाराला दोन तिन दीवा सही सफीशेंट अस्तात, है ना, आणि मी नहीं आहे तुमचा सोबत, ठीक है, डॉंट वरी, तुम्हीं जस्ट करत रहा, ओबिसले रिजल्ट तुमसर आणारा रहा है, फाइन, सलातर, थैंक यू सो मच.